क्या आपने भी नवरात्रि का व्रत रखा है? तो आपने नवरात्रि का व्रत रखा है तो ये वीडियो आपके लिए स्पेशल है, क्योंकि ये बस 5 मिनट में व्रत वाला स्नैक्स तैयार होने वाला है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में बहुत ज़्यादा इजी है। इसको खा के ना आपका दिल खुश हो जाएगा और आपका मन भी भर जाएगा। देखिए बहुत ही मस्त और चटपटा ये स्नैक्स बन के तैयार हो जाता है। चले फ्रेंड, फिर इसकी हम रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने एक कटोरी उड़द वाला आटा लिया है। आपके पास उड़द वाला जो भी आटा है वो आप यहाँ पे इस्तेमाल कर लीजिए। फिर इसमें मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक। फिर हम इसमें डालने वाले हैं आधा चम्मच से भी कम रेड चिली पाउडर। अगर आप व्रत में रेड चिली पाउडर नहीं खाते तो इसमें आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इसमें डाली है चुटकी भर मैंने काली मिर्च पाउडर। फिर इसमें मैंने डाला है हरा धनिया पत्ती। फिर इसमें डालेंगे हम पानी और पानी डाल के हम यहाँ पे ये बैटर तैयार करके लेंगे। बस 1 कप पानी डालना है पहले, थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे पानी का इस्तेमाल करना है। जैसे जैसे हमें बैटर में पानी लगेगा वैसे वैसे यहाँ पे हमें पानी का इस्तेमाल कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने और थोड़ा पानी डाला है और यहाँ पे हमारा बैटर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे मैंने ये बैटर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे ना मैंने आप क्या किया है, कच्चे 3 मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और जिसका छिलका निकाल लिया है और चिप्स नहीं होते उसके जैसे मैंने यहाँ पे आलू के पीसेस बनाकर ले ली है। लेकिन चिप्स बहुत ज़्यादा पतले होते हैं, चिप्स से हल्का थोड़ा मोटा यहाँ पे मैंने ये पीस कट करके ले लिया है। आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे आलू के पीसेस मैंने कट कर लिए। अब जो हमने बैटर बनाया था ना उसमें हमें ये आलू के पीसेस मिक्स कर लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने ये आलू के पीसेस मिक्स कर लिए हैं। अब इसको तलने के प्रोसेस में चलते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने पहले से ही ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। आप व्रत में जो ऑयल खाते हैं वो इस्तेमाल कर लीजिए। यहाँ पे मैंने मूंगफली का ऑयल ले लिया है। अगर आप घी में तलना चाहते हैं तो घी में भी तल सकते हो। तो यहाँ पे ना एक एक ऐसे आलू का पीसेस लेंगे और ऑयल में छोड़ देंगे। तो ना ऑयल गर्म होता है तो ये आलू के पीसेस आप हल्के ध्यान से छोड़ दीजिएगा। आपको अगर हाथ से ये पीसेस छोड़ना नहीं आते तो जिस चम्मच से हमने ये बैटर मिक्स किया था ना उसी चम्मच से आप चम्मच के ऊपर एक एक पीस ले ले लीजिएगा और धीरे धीरे से चम्मच से आप ये आलू के पीसेस ऑयल में छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू के पीसेस ऑयल में छोड़ दिए हैं। तो आपको ऐसा लगेगा कि ये एक दूसरे से चिपक रहे हैं, लेकिन बिल्कुल नहीं। जब ये आलू के पीसेस अच्छे से तल जाते हैं ना तो अपने आप एक एक अलग अलग इसका पीस बन जाता है।
तो गैस को हमें फुल ही रखना है, फुल गैस के ऊपर ही हमें ये स्नैक्स तल के लेना है। तो यहाँ पे मैंने 2-3 मिनट ये तल लिए हैं। अब इसको ना हम पलट देते हैं। तो आप पलटने के बाद देखेंगे अपने आप ही एक एक पीस अलग होना शुरू हो जाता है। देखिए यहाँ पे ना मैंने अच्छे से 6-7 मिनट आलू के पीसेस तल लिए हैं। आप देख सकते हो किस तरह से तले हैं और कलर भी कितना बढ़िया आया है। जैसे मैंने तले हैं ना बिल्कुल आपको वैसे ही तल कर ले लेने हैं। बहुत ही क्रंची और टेस्टी यहाँ पे ये आलू के पीसेस तैयार हो जाते हैं। तो देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया तरीके से तल चुके हैं। बाकी के बचे हुए भी आलू के पीसेस हम इसी तरह के तल कर ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू के सब पीसेस तल लिए हैं और यहाँ पे हमारा गर्मा गर्म चटपटा क्रंची और टेस्टी स्नैक्स खाने के लिए तैयार है। और जल्दी में, बहुत जल्दी हो आपको तो ये जल्दी जल्दी में स्नैक्स बनाकर आप तैयार कर सकते हो। यहाँ पे मैंने व्रत वाली चटनी भी बना ली है, जिसमें मैंने हरी मिर्च, अदरक, दही, मूंगफली और धनिया पत्ती डाली है और स्वाद अनुसार नमक डाल के थोड़ा सा दही डाला है और फिर इसमें थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे ये चटनी मैंने पीस कर ले ली है। तो आप देख सकते हो कितना मस्त तरीके से हमारा ये व्रत वाला स्नैक्स बन के तैयार हो चुका है। यहाँ पे ना आपका पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा, इतना टेस्टी यहाँ पे ये नाश्ता तैयार हो जाता है। और एक बार आप खाकर देखिए, बहुत ही आपको मज़ा आने वाला है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे ऐसी ही न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।